Good morning, सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चो, कैसे हो बच्चो आप सभी? आशा है आप अपने घर पर स्वस्त होंगे, सुरक्षित होंगे और खुश होंगे तो बच्चो आज हिंदी की कक्षा में मैं आपको क्या करवाँगी? तीन अक्षर से बनने वाले शब्द आज मैं आपको तीन अक्षर से बनने वाले शब्द करवाँगी तो बच्चो तीन अक्षर के शब्द हम दो अक्षर के शब्द कर चुके हैं आपको रेडिंग भी आती है तीन अक्षर के शब्द में जो अब मैंने नए वेंजन करवाए हैं मैं आज उन वेंजिनों के आपके लिए नए शब्द लाई हूँ तो देखें हमारा पहला शब्द कौन सा है लहर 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 क्या होती है बच्चों? समुंदर में, सागर में, पानी उपर उपके आता है उसे लहर कहते हैं लहर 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 और हमारा आप दूसरा देखें शब्द हवाना हवन मैं दुबारा बोल रहीं बच्चों हवाना हवन हवन, क्या होता है हवन? जब मंदिर में जाते हैं तो वाँ पूजा हो रही होती है ऐसे हवन हो रहा होता है या हम घर पर भी पूजा रखवाते हैं तो हवन करवाते हैं उसे हम क्या कहते हैं हवन हवान हवन देखो वान वन के आगे क्या लग गया ह लग गया तो ये क्या बन गया हमारा हवान हवन ये है हमारा माहक रेड़ करो एक बर इसको माहक महक माहक महक कि महेंख की होती है बच्चों महक की खुष्भू को ममा कीछन में खाना बना रही होती है तो वारिश होती है तो उसमें से भी बिली मिटे होती हो तो महेंख Maa Houston A separates in Haa लोगई की शोप पर भी अजीज सी मिठी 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 महेंख आ होती है, फूलों की भी एक अलग खुश्बू होती है, महक होती है, तो क्या कहते हैं इसको महक, महक, तो बच्चों, ये थे हमारे तीन अक्षरवाले शब, अब आपको नोटबुक में हमारे अवान लिखना है, महक महक लिखना है, लहर लिखना है और सुन्दर सुन्दर हव बनाना है मैंने कहीं बच्चों का हव देखा है अच्छी नहीं आपकी लिखावट आई हुई है अच्छी formation नहीं है तो मैंने आपको बताया है न त या ड़ आधा बना के तो पूछ बनानी है ठीक है बच्चो okay bye बच्चो thank you so much धन्यवाद मेरे प्यारे बच्चो